Hello students, welcome to HP Studies and 10 most important question discussion session, जिसमें बेसिकली हम अलाइड सर्विसेज एंड नायब तहसीलदार एग्जाम को टारगेट करेंगे। इस सेशन में आज हम History of himachal pradesh से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को आपके साथ एमसीक्यूज की फॉर्म में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए student, let's begin our today session. First of all, हमारा जो ऑनलाइन इनिशिएटिव्स हैं उनके बारे में भी थोड़ा सा जानकारी आपको देना चाहेंगे। हमारा एचपी सब इंस्पेक्टर जो टेस्ट सीरीज है हमें हमने अभी रिसेंटली ही लॉन्च किया है, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। 10 टेस्ट इसमें इंक्लूड रहेंगे और हिंदी अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं में है। मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए में ये टेस्ट सीरीज आपको उपलब्ध है। Other than this, HRTC conductor exam की टेस्ट सीरीज है, 5 टेस्ट इसमें भी इंक्लूड है, हिंदी इंग्लिश दोनों भी भाषाओं में है और मात्र निन्यानवे रुपए में ये टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। इसके अलावा हमारे ऑनलाइन बहुत से इनिशिएटिव्स हैं, ऑनलाइन कोर्सेज हैं जिन्हें आप परचेज कर सकते हैं, घर बैठ के तैयारी कर सकते हैं। इनमें से अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, like HP JBT exam, HP TGT arts exam, HP patwari, HRTC conductor exam, सभी ही एग्जाम्स पे ऑफर्स भी उपलब्ध हैं और इन सभी एग्जाम्स में हम आपको जो है full and notes of all subjects, recorded lectures of all subjects, test series provide करेंगे और साथ ही साथ स्टूडेंट्स हम आपको जो है वीकली लाइव डाउट सेशंस के माध्यम से कनेक्ट भी रहेंगे। करना क्या है, सिंपली प्ले स्टोर पे जाना है, निम्बस करियर एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, ओपन करेंगे, डिटेल्स भरिए, लॉगिन कीजिए, मोबाइल नंबर ऐड करके कंटिन्यू बटन प्रेस कीजिए। All the courses would be in front of you and you can easily purchase any course of your choice. चलिए अब बढ़ेंगे आज के इस सेशन की तरफ और पहला सवाल आपके स्क्रीन पे है। Consider the following statements. Consider the following statements. Dholru fair is known as Prithvi Puja. First statement. Second, Cherwal fair is celebrated on the first of Bhadon or middle of July. Or D, in Kullu, Cherwal is known by the name of Chhatrali and in Chamba it is called Patrodu. तो बताइए जरा स्टूडेंट्स, आपको फाइंड आउट करना है करेक्ट स्टेटमेंट। ढोलरू मेला को पृथ्वी पूजा के नाम से भी जाना जाता है। चेरवाल मेला भादों की पहली या जुलाई के मध्य में मनाया जाता है और कुल्लू में चेरवाल को छतराली और चंबा में पथरोरू के नाम से जाना जाता है। तो क्या आंसर होगा इस सवाल का? क्विकली रिस्पॉन्ड करेंगे स्टूडेंट आप सभी। क्वेश्चन नंबर 1 स्क्रीन पे है। ऑप्शन 1, 2, 3 और 4 में से क्या होगा? ध्यान से पढ़िए, स्टेटमेंट बेस्ड है, थोड़ा टाइम ले सकते हैं। <clears throat> तो यहां पे जो सही आंसर है इस प्रश्न का वो है ऑप्शन डी, मतलब आपका उपयुक्त में से कोई भी जो स्टेटमेंट है वो सही नहीं है, क्योंकि जो आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट है जिसमें ढोलूरी मेला को पृथ्वी पूजा के नाम से जाना जाता है ये गलत है। चेरवाल मेला जो है स्टूडेंट बेसिकली इसे पृथ्वी पूजा के नाम से जाना जाता है और चेरवाल जो है ये जुलाई में नहीं, ये भादो मिडल ऑफ अगस्त में सेलिब्रेट किया जाता है। कुल्लू में चेरवाल को भदरोंज कहते हैं और चंबा में से पतरोड़ू ही कहते हैं। तो जो स्टेटमेंट थर्ड है वो भी इनकरेक्ट है। अगला प्रश्न है question number two, Consider the following statements. Halda is celebrated jointly by the families where male child was born in the preceding year. Fulej fair is celebrated in the month of Shravan or in the beginning of Asuj only in Kinnaur. तो कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है ये पूछा गया है हल्दा फेयर के बारे में और फुलेज फेयर के बारे में। तो बताइए जरा, ध्यान से पढ़ेंगे आप दोनों ही स्टेटमेंट्स को students and then answer. You have to find out the incorrect statement. केवल फर्स्ट, बी एक या दो, केवल दो, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो सही उत्तर है इस प्रश्न का ऑप्शन बी है, ऑप्शन बी केवल वन और टू, मतलब दोनों ही स्टेटमेंट ये क्या है, इनकरेक्ट हैं। हालदा फेयर जो है ये चंद्रा एंड भागा वैली में सेलिब्रेट किया जाता है और दिसंबर जनवरी का जो मंथ है लाहौल स्पीति में वहां पे, ठीक है जी। It is not of fair of families with male child was born in preceding year. जबकि अगर हम बात करें <clears throat> फुलेज की तो ये आपका जो है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में ही सेलिब्रेट किया जाता है। Phulej is celebrated in the month of Bhado in the beginning of Asuj. Alright, तो जो सेकंड स्टेटमेंट है श्रवण मंथ नहीं है, भादो में ये बेसिकली होता है, तो दोनों स्टेटमेंट ये फॉल्स हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री, ध्यान से पढ़ेंगे स्टेटमेंट को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रघुनाथ टेम्पल से संबंधित ये प्रश्न है। रघुनाथ जी की मूर्ति सोलह सौ इक्यावन में बनारस से स्वयं राजा भगत सिंह द्वारा लाई गई थी। कांगड़ा के बैजनाथ कस्बे में भी दशहरा बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। कौन सा कथन गलत है? Again you have to find out the incorrect statement. हाँ जी स्टूडेंट्स, तो यहां पर जो आपके स्टेटमेंट है ये दोनों ही स्टेटमेंट फॉल्स हैं एक्चुअल में। तो सही उत्तर डी होगा स्टूडेंट्स, बिकॉज दशहरा जो है भले ही इंटरनेशनल फेयर है बड़ी धूमधाम से कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में से सेलिब्रेट किया जा, जाता है। रघुनाथ जी की यात्रा होती है धौलपुर मैदान से। लेकिन अगर आइडल की बात करें so the idol of Raghunath was bought from Ayodhya not from Banaras in 1651 by Damodar Das, इतना याद रखिएगा। और राजा जगत सिंह ने इंस्टॉल कराया था। और बैजनाथ में जो है बिल्कुल भी दशहरा जो है वो नहीं मनाया जाता है, ठीक है जी। सो दोनों ही स्टेटमेंट यहां पर इनकरेक्ट हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर, <clears throat> In 1914, movement in Mandi started against Wazir Upadhyay Jivanand under the leadership of Sobha Singh. Uma Dutt and Durga were killed in the Dhami tragedy by police firing. Baba Kanshi Ram was given the title of Pahadi Gandhi by Sarojini Naidu in Gadriwala conference. तो आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है students, you need to find out the correct statement asked in the question. ध्यान से पढ़िए। शोभा 1914 में शोभा, शोभा राव, कौन सी स्टेटमेंट तीनों में से सही है? 1914 में शोभा राम के नेतृत्व में वजीर उपाध्याय जीवानंद के खिलाफ मंडी में आंदोलन हुआ था। तो क्या आंसर सही होगा स्टूडेंट्स? यहां पर भी स्टूडेंट जो है आपका सिर्फ बी आंसर सेकंड स्टेटमेंट है, करेक्ट पूछा है तो करेक्ट आपका यहां पे ऑप्शन बी होना चाहिए, क्योंकि सेकंड जो है उमा दत्त एंड दुर्गा, ये धामी गोलीकांड जो हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस का, उसमें ये मारे गए थे उमा दत्त एंड दुर्गा। इसके अलावा 1909 में आपका जो था ये मंडी का रिवोल्ट हुआ था वजीर उपाध्याय जीवानंद के अगेंस्ट। ऑलराइट, तो Shobha Singh <clears throat> the leader of Shobha Ram of Sarkaghat द्वारा किया गया था। और थर्ड बाबा कांशीराम को उपाधि जो है सरोजनी नायडू ने नहीं दी थी, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दी थी। ठीक है जी, हाँ, हालांकि गदरीवाला कॉन्फ्रेंस में ही दिया गया था। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Kunihar Praja Mandal was organised in Shimla in 1931-39 and put forward their demands to Rana Dalip Singh. Rana of Kunihar didn't accept the demands of Praja Mandal. So which of the following statements are incorrect? Again यहां पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही पूछी गई है इस क्वेश्चन में भी। जल्दी से आंसर देंगे स्टूडेंट आप सभी, ध्यान से पढ़ेंगे एक बार स्टेटमेंट्स को, टाइम लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कुनिहार प्रजामंडल से संबंधित प्रश्न है ये। दलीप सिंह थे या कोई और शासक थे? राणा दलीप सिंह के सामने अपनी मांग रखी थी। चले, जो, जो सही उत्तर है स्टूडेंट इस सवाल का वो है ऑप्शन ये फर्स्ट तो स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, इनकरेक्ट पूछा है ना, तो दोनों ऑप्शन सी होना चाहिए बिल्कुल सही, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट ये जो है इनकरेक्ट हैं आपकी। फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो हरदेव, राणा हरदेव जो थे उन्होंने कुनिहार जो Prajamandal was organised in Shimla in 1939 and put forward the demand to Rana Hardev, not Dalip Singh. अगला है जो प्रजामंडल थी कुन्हार की, वहां के राणा ने एक्सेप्ट किया था डिमांड्स को, जबकि स्टेटमेंट में क्या है कि एक्सेप्ट नहीं किया था। और ये जो था this was considered as the first victory of democratic forces against the autocratic rule. तो चले अगला प्रश्न है आपका, where did the Raja Ishwari Sen of Mandi was kept as a prisoner by Sansar Chand of Kangra? Sujanpur Tira, Kangra, Nadaun, Jwalamukhi.
क्या आंसर होगा स्टूडेंट? आसान प्रश्न है। ईश्वरी सेन, राजा ईश्वरी सेन ऑफ मंडी को प्रिजेंट किया गया था 12 साल के लिए संसार चंद द्वारा, किस जेल में? चले तो जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, यहां पर नादोन। नादोन जो है स्टूडेंट यहां पर 12 साल तक जो था संसार चंद ने बंदी बना के रखा था मंडी के शासक राजा ईश्वरी सेन को। तो इतना याद रखिए। अगला प्रश्न है, महल मोरिया वो स्थान है जहां संसार चंद और गुरखाओं के बीच ऐतिहासिक लड़ाई हुई थी, किस जिले में आता है? करंटली किस जिले में आता है? बड़ा ही सिंपल प्रश्न। Chamba, Hamirpur, Bilaspur, Kangra. Question number seven students, kindly answer question number seven. बहुत सिंपल प्रश्न है। ऑप्शन बी जिन जिन का है भाई हमीरपुर, मॉडर्न डे हमीरपुर में महल मोरिया का किला बड़ा फेमस है और ये हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में करंटली आता है। ऐतिहासिक युद्ध जो राजा कांगड़ा के राजा संसार चंद और गुरखाओं के बीच हुआ है वो इसी रीजन में हुआ था। अगला प्रश्न है question number eight, who was the contemporary of Kangra when Muhammad Tughlaq was at the throne of Delhi? Giribar Chand, Prithvi Chand, Sansar Chand और तेग बहादुर। हाँ जी, कांगड़ा का समकालीन कौन था जब मोहम्मद तुगलक दिल्ली की गद्दी पे बैठा हुआ था? तुगलक डायनेस्टी। आसान प्रश्न है ये भी। तो जो सही उत्तर है स्टूडेंट इस प्रश्न का, इस सवाल का, वो है ऑप्शन बी पृथ्वी चंद। पृथ्वी चंद उस समय शासक थे। Prithvi Chand was the ruler in that time of Kangra and 1330 का इंसिडेंट है। Muhammad bin Tughlaq captured Kangra fort in 1337। अगला प्रश्न है, Who supported the Kirata king Sambar in the Kirat Aryan war? Matsya Naresh, Varichi, Durgana, Shringi Rishi. Kirat Arya युद्ध में किरात राजा सांबर का समर्थन किसने किया था इनमें से? किरात आर्य युद्ध में किरात राजा शांबर। हाँ जी, तो सही उत्तर स्टूडेंट है ऑप्शन बी। यहां पे ऑप्शन बी वर्ची जो थे उन्होंने पक्ष लिया था। 40 वर्षों का यह युद्ध था और ऋषि वशिष्ठ ऋग्वेदास के अकॉर्डिंग है ये बेसिकली शांबर जो थे वरीची से बेसिकली अलाई किया था। उदब्रज नामक स्थान पर यह युद्ध हुआ था। चलिए अब बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Question number tenth, whose queen was the Khergadi Rani? Raja Sahib Sen, Raja Lakshman Sen, Raja Narayan Sen और राजा भवानी सेन। खेरगढ़ी की रानी बहुत फेमस है स्टूडेंट्स, मंडी।
<clears throat> मंडी क्षेत्र से इनका संबंध रहा है। गदर जो मूवमेंट थी 1913 की, उसके साथ इनका एसोसिएशन रहा था ब्रिटिशर्स के against freedom struggle of India में, जो आपका स्वतंत्रता सेनानी के रूप में इन्होंने भी सहभागिता दी है। तो जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी स्टूडेंट, यहाँ पे राजा नारायण सेन की धर्म से संबंध था इनका। ऑलराइट, खेरगढ़ की रानी जो थी, क्वीन थी इनकी, राजा नारायण सेन। इनका नाम था ललिता कुमारी, लेकिन बाद में रानी खेरगढ़ी के नाम से ये प्रसिद्ध हुई है। आज भी बड़ा सम्मान, मंडी में जाएंगे आप तो बहुत सम्मान रानी खेरगढ़ी को दिया जाता है। सो चलिए स्टूडेंट, ये these are some of the question what we have discuss, और ऐसे ही हमारे आगे भी सेशंस रहेंगे हर सब्जेक्ट से रिलेटेड। डेफिनेटली आई होप आप एंजॉय करेंगे इन सेशंस को और सही दिशा में आपकी अलाइड सर्विसेज या नायब तहसीलदार एग्जाम या तहसील वेलफेयर एग्जाम जो है, सीडीपीओ जैसे एग्जाम्स, इनसे संबंधित तैयारी आपकी बेहतर होती रहेगी। ठीक है जी, तो चलिए it's time to say good bye, thank you so much.